नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का RPSC एक्जाम से यूट्यूब चैनल पर दोस्तो RPSC सेकिंड ग्रेड की जो एक्जाम है वो 28 अक्टूबर से स्टार्ट होने वाली ही आप सभी को पता है और अभेर्थी इसकी त्यारी में भी लगे हुए हैं एक केस जो यूपर लगा था जो 22 तारिक को रजिस्टर हो गया था हिमानसू जेन इसके वकेल हैं और 22 अक्टूबर को ये केस रजिस्टर हो गया था हाइकोर्ट राजसान जेपूर में और प्रेम पवरिया नाम की लड़की है उसने ये केस किया है यए केस दोस्तो ध्यान लखने होникиवाती है की ये केस RPSC पर किया गया है सरकार के विरुद ये केस नहीं है इसलिए एक बात तैय है कि सरकार इसमें अपना IADVOKET नहीं बेजने वाली क्योंकि ये केस सरकार के खिलब ही नहीं कुछ लोग बोल रहे हैं कि सरकार इसमें भी वकिल नहीं बेज़ेगी तो इस्टे आ जाएगा तो दोस्तो सरकार इसमें वकिल भेज ही नहीं सकती क्योंकि ये मेटर है RPSC का अब RPSC का जो वकिल है RPSC खुद उसको बेज़ेगी अब ये RPSC की उपर डिपेंडर की वकिल भेज़ती है या नहीं भेज़ती है अगर RPSC वकिल भेज़ देती है तब तो केस मतलब अगर ढंग से पारवी की RPSC की तरफ से अगर अच्छे से पारवी करी गई तब तो ये केस निकल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है 28 का एक्जाम हो गई हो जाएगी लेकिन अगर RPSC ने वकिल नहीं बेज़ा और या फिर ढंग से पारवी नहीं की गई तो दोस्तो इस्टे आने की पूरी संभावना क्योंकि इसमें इस्टे की अप्लिकेशन भी साथ लगाई गई है यानि की इस पेस लिए जो केस किया गया है ये इस्टे लेने के लिए किया गया है और इस केस की जो सुनवाई है वो court number 16 में होगी और ये होगी 26 तारीक को 26 तारीक यानि कि कल ही इस case की सुनवाई होगी डैली case list में update है case और 26 तारीक यानि कल इसकी सुनवाई justice इंदर जीत सर्मा की अदालत में सुनवाई होगी मैंने पहले ही बताया था कि justice इंदर जीत सर्मा बहुत जल्दी stay नहीं देते हैं किसी मुद्दे बर लेकिन फिर भी दोस्तो जोंकि 28 को ही exam है और इसलिए कल इस case को ढंग से सुना जाएगा और जो अगर RPSC ने ढंग से अपना पक्स नहीं रखा तो दोस्तो stay आ सकता है पूरी पूरी संभावना इसकी बन रही है क्योंकि काफी सारी exam से एक साथ आ गई है सबसे बड़ी दिक्कत यहीं आ रही है और court जो है वो यह चीज़ जरूर देखेगा अगर उसका सही से निस्तान नहीं किया गया court के जज़ साब के स्वालों का सही से जवाब नहीं दिया गया तो डीट लेवल वन में जैसे stay था उसी प्रकार से इसके उपर भी stay आ जाएगा दोस्तों तो उमीद है कि RPSC अपना वकिल जरूर बेज़ेगी और डंग से पहर भी करेगी और 28 को जो लोग त्यारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा रहेगा और एक्जाम होगा 28 को उमीद तो यही है बाकी दोस्तों कल देखते हैं क्या होता है और यह case जो नंबर है इसका मैं बता देता हूँ आपको मैं लिष्ट में यह case है 114 नंबर बर अब दोस्तों देखते हैं क्या result रहता है क्या नहीं रहता है वो तो case के बाद ही पता चलेगा बाकी अगर ढंग से पैरवी नहीं की गई तो rate level 1 में जैसे पैरवी नहीं की गई थी इसलिए उसके उपर stay दे दिया था एक ही सुनवाई में केवेट लगी होने के बावजुद एक ही सुनवाई में इस्टे दे दिया गए था हाई कोट की double bench के दुआरा तो वैसा ही यहां आपको देखने को मिल सकता है अगर सही से पैरवी नहीं की गई या वकील नहीं बेजा गया तो और फिर से बता देता हूँ सरकार का इसमें रोल नहीं है क्योंकि यह केस सिर्फ RPSC के खिलाब सरकार के खिलाब है ही नहीं इसलिए RPSC का वकील ही इसमें जाएगा ठीक है दोस्तों जो भी न्यूज होगी कल आपको बता दी जाएगी वसे 114 नंबर केस है और 16 नंबर कोर्ट में जस्टिस इंदर जीत सिंग की अधालत में एक केस है आपको बता दिया है मैंने जो भी न्यूज होगी कल आपको दे दी जाएगी ठीक है दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भार्त और बहुत जल्द आपको मैं अपडेट दूँगा साइंस मैट केस के बारे में भी कि अभी क्या चल रहा और क्या आगे पोसिबिलिटी है और क्या हो सकता है ठीक दोस्तों धैरिया बनाए रखें और जो RPSC 2nd Grade की तयारी कर रहे हैं मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपी के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भार्त